आज की वीडियो में आप लोग के लिए लेकर आगे हों कि आप लोग का जो वन प्लस नौर डिवाइस है इस डिवाइस के लिए ऑक्षिणोस 11 अपडेट कंफर्म हो चुका है वाइदी वन प्लस तो आज आप लोग को पूरी डिटेल देने वालों और वीडियो अगर करते हैं जल्दी से वीडियो को स्टार्ड सो फस्ट आप लिए इंफोमेशन निकल के वन प्लस नौर्ड का जो ऑक्षिणोस 11 अपडेट था वो इस हफ्ते के अंदर आ रहा है मैं आप लोग को पूरी डिटेल से आप बता देता हूं वन प्लस नौर्ड डिवाइस रिलीस क इसके अंदर वन प्लस ने बता हूँ क्या करना चाहा है और वन प्लस न आओ अपडे sum soda नहीं कर पारा रहा है वन प्लस नौड के अंदर आप पथा शार्याय वन प्लस प्रूस के ये जामां से स RS 50 ग आई भी तक जो नोगों का के सब ढ kicksréalर कर्म एहत बोडा़ डिएनवरी बहुत सार इनकी सीरीज है वनप्लस 7 सीरीज के अंदर भी कोई अपडेट नहीं आया बट वनप्लस का पर ट्रैक रिकॉर्ड था वो 2020 में थोड़ा सा बिगड़ चुका है और वनप्लस ने अभी रिसेंटली टॉक कर मतलब बात की थी डिले ओफ ओटी अपडेट्स ओन दियर की फॉर्म है वहां पर एक पोस्ट करके बता दिया की जो अप्रेट है वह आप लोगो को नेक्स वीक आप लोगो नेक्स वीक यह आप लोगो को इनफोर्मिशन बोली थी नेक्स वीक दो वनप्लस नॉड विल रसीव फॉस्ट ऑप्डेट ओपन बीटा बिल्ट एस पॉर स्टेबल रिलीज विल कलेक्ट आर फीडबैक फ्रॉम दा ओपन बीटा ट्यून दा सॉफ्ट्वेर बिल्ड अकॉर्डिंग ली अंटिल इट मीट्स आर स्टेंडर्स एंड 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 कंड़क्ट्र श्टेज रोल आउट तो यह पूरी बात लोगों न पता ही नहीं आजीव अजीव नाम होते हैं तो स्टाफ मैनेजर है इन्होंने पूरी यहां पर बात की थी इन्होंने यहां पर बोला था यहां पर आप लोगों को मैं थोड़ा से नीचे दिखा दो सबसे बहल तो वन प्लस एट सीरिस की बात की गई और उक्सेजन वेस एल प्लस नौड डिवाइस में आक्सिजन वेस एलेवन अपडेट के साथ दे सकते हैं इस वेबसाइट ने यहां पर बोला है कि यहां पर सम कुछ यूजर को मिलेगा ओपन बीटा अगर आप लोग ओपन बीटा अपने डिवाइस में करना चाहते हो तो आप लोग जाकी कर सकत तो जैसी अपडेट आएगा वैसी में उसके उपर तुरंद एक वीडियो बना दूँगा तो वीडियो में बने रहना और चैनल को चाहओ तो सब्सक्राइब कर सकते हो यहां पर आप लोगों को मैं पहले बता दूँ मोर स्टेबल वर्जन जो आएंगे वन प्लस नौड के चाहओ तो इंस्टाग्राम पर सकते हो इंस्टाग्राम की जो लिंक हा वो मैं आपको देदोंगा नीचे डिस्क्रिप्सन पर यहां पर आप यहां जो पूरी बात है वो यही थी अब यहाँ पर कुछ exciting features की बात की गई है like always on display, new interface, page setting, live background, new features, loaded, dark mode, new fonts, zen mode, new custom swipe gestures यह कुछ add हो है अब इसी के साथ 1 plus users के साथ एक बहुत ज्यादा बड़ी problem है कि उनके device में अभी recently जो updates है वो receive नहीं हो रहे है और बहुत से users डर रहे हैं कि यह जो update है, OTA update वो अपने device में करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए मतलब जो आप लोगोगा open build आएगा oxygen OS 11 का वो करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए तो मैं आप लोगोगों को एक बात यहां पर बतातना चाहता हूँ oxygen OS 11 का जो open beta आएगा वो सारे users के लिए नहीं होगा कुछ मैं आप लोगों को limit अगर सेटेड लिमिट बताऊं तो OnePlus Nord बहुत ज़्यादा भी कासा तो इसलिए 5000 या फिर आप लोग मान के चलो 1500 units के लिए आ सकता है open beta अगर open beta आता है तो आप लोग चाहो तो उसके लिए register कर सकते हो आप लोगों को simply क्या करना होगा register करना होगा एक से दो दिन के अंदर आप लोगों को update मिल जाएगा then OnePlus आप लोगों से update के feedback मांगेगा कि आप लोगों को क्या-kya problems face हो रही है और आप लोगों हिसाब से क्या-kya problems fix करनी चाहिए OnePlus को अगर आप लोग को कोई भी दिक्कत होती है तो आप लोग उनको बता सकते हो यह सब चीज़ों के लिए आप लोग क्या करना होगा OnePlus के Community Form पे जाना होगा OnePlus की Community Form पे आजाओगे आप लोग को simply यहाँ पर Login या फिर आप लोग रेजिस्टर कर सकते हो रेजिस्टर करना होगा तेन आप लोग को इनकी जो अनौंसमेंट्स है उनकी लिए वेट करना होगा यहाँ पे लोग बहुत जाद अनौंसमेंट्स करते हैं बट अपडेट का कुछ नहीं बताते हैं आफटर और इन लोग ने कुछ चीज़े बताइंगे आप लोग को बस यहीं पे एकदम एक्टिव रहना है और आप लोग चाहो तो इनकी एप को भी डाउनलोड कर सकते हो यहाँ से आप लोग साइन अप कर लो अगर आप लोग एग्जिस्टिंग यूजर हो तो आप लोग लौग इन करके यहाँ पर active raw यहीं से आप लोगो अपडेट की पूरी information देखने को मिलेगी because यहाँ पर जो आप लोगो को one plus है वो सारी information इसी application के अंदर देता है तो आप लोग इनका जो एप है उसको भी play store से जाके download कर पाओगे उसी के साथ साथ एक बात और बता दूँ one plus not और जो आप लोगो के बाकी डिवाइसेज इन डिवाइसेज में आप लोगो को OxygenOS 11 का जो open beta आएगा उसके बाद आप लोग मान के जलो आप लोगो 90% bucks देखने को मिलेंगे because first time आ रहा है और one plus not के अंदर पहले सही थोड़े बग्स थे like green tint issue yellow tint issue एंड ऐसी बहुत सारे screen tint issues थे जो की one plus ने धीरे धीरे अपडेट देके solve कर दिये और बहुत सी यूजर्स का ये भी बोलना होता है कि इन लोगों को जो हर मन्त OTA update आता है वो कब से आना स्टार्ट होगा तो आप लोग मान के जलो January 2021 में आप लोगों को ने अपडेट आना स्टार्ट हो जाएगा अब यहां से देखते हैं अब चाहो तो मैं इसके उपर एक वीडियो बना सकते हो आप लोग नीचे कमेंट करके बता सकते हो उसी के साथ साथ यहां पर एक चीज और है one plus का जो community form है यहां पर बहुत से users यह नहीं पता कर पाते है कि उनको updates आएंगे कैसे तो पूरी details आप लोग को यहीं पर आना है अगर आप लोग कोई भी problem होती तो आप लोग यहां पर आके search भी कर सकते हो तो यह जो update है आप लोग कुछ इस तरीके से आएगा मैंने वो भी बता दिया अब features आप लोग को पता है launch date पता है आप क्या प इस वीग के first या second day से update जो है वो रोल ओट होना start हो जाएगा उसका जो open beta का form है वो आप लोग को मिल जाएगा तो आप लोग उहां पर जाना register करना एंड उसके बाद आप लोग के device में open beta जो आएगा color sorry oxygen was 11 and android 11 update का वो आजाएगा तो आप लोग जागे simply वहां से कर पाओग update तो यही थे कुछ information I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और आप लोग चाओ तो instagram पर मैं follow कर सकते हो instagram के link मिल जाएगी नीचे description पर और हाँ channel को subscribe कर लो और वीडियो को like भी कर देना मिलते हैं सबसे नेक्स वीडियो में तब तक लिए bye and see you all guys in the next video